तो क्या आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आप स्नैपचैट में अपना अकाउंट आप डिलीट करना चाहते हैं, स्नैपचैट का आईडी आप डिलीट करना चाहते हैं, तो कैसे आप कर सकते हैं वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि आखिरकार स्नैपचैट में अपना अकाउंट हम कैसे डिलीट कर सकते हैं परमानेंट के लिए। तो वही मैं आपको यहाँ पे सिखाने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको करना क्या है, ये वीडियो थोड़ा ध्यान से और पूरा वीडियो आपको देखना पड़ेगा, तभी आपको पता चलेगा कि आखिरकार स्नैपचैट में हम अपना अकाउंट डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको स्नैपचैट ओपन करना है। जैसे आप स्नैपचैट आप ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पे मिलेगा आपको यहाँ पे प्रोफाइल का ऑप्शन, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपका प्रोफाइल आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे मिलेगा आपको एक सेटिंग का आइकन, आपको सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह का निकल के आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको नीचे आना है। जैसे आप यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे और भी आपको नीचे आना है, और नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, देखने को मिलेगा आई नीड हेल्प का ऑप्शन, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप आई नीड हेल्प वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह का पेज यहाँ पे आ जाएगा। इस तरह का पेज आने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, देखने को मिलेगा आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा माई अकाउंट सिक्योरिटी का ऑप्शन, आपको करने का है माई अकाउंट सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डिलीट माई अकाउंट का, और यहाँ पे देखने को मिल जाएगा डिलीट एक, यहाँ पे देखने को मिलेगा माई अकाउंट इज लॉक्ड, यानी कि अपने अकाउंट को आप लॉक करना चाहते हैं तो आप लॉक भी कर सकते हैं, अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो आप डिलीट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको करने के डिलीट माई अकाउंट पे क्लिक करना है। जैसे आप डिलीट माई अकाउंट पे क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह का पेज निकल के आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा कुछ इस तरह से पेज आया हुआ है। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, देखने को मिलेगा अकाउंट पोर्टल के नाम से, देखने को मिलेगा अकाउंट पोर्टल के नाम से देखने को मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप अकाउंट पोर्टल के नाम पे आप ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने फिर से एक नया पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा आपका यहाँ पे जो यहाँ पे स्नैपचैट का यूजर नेम होगा वो यहाँ पे देखने को मिलेगा, और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा पासवर्ड का ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको करना है क्या, अपना पासवर्ड यहाँ पे आपको डाल देना है। डालने के पहले मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि आपका जो अकाउंट होगा वो यहाँ पे आपका जो अकाउंट है डीएक्टिवेट हो जाएगा तीस दिनों के लिए, यानी कि आप अपने अकाउंट को एक महीने के अंदर अगर आप रिकवर करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे अपना यूजर नेम और अपना पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना है स्नैपचैट के अंदर, और आपका अकाउंट रिकवर हो जाएगा। अगर यहाँ पे आप परमानेंट के लिए इसे डिलीट करना चाहते हैं तो आपको अपने स्नैपचैट में आपको अपने इस वाले यूजर नेम से और अपने पासवर्ड को डाल के लॉगिन नहीं करना है। तीस दिनों तक आपको लॉगिन नहीं करना है और उसके बाद आपका जो अकाउंट होगा हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है, अगर आप हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं तो आपको इसे लॉगिन नहीं करना है एक महीने तक। अगर आप इसे यहाँ पे गलती से डिलीट कर देते हैं तो आप इसे रिकवर करना चाहते हैं तो आप इसे रिकवर भी कर सकते हैं एक महीने के अंदर। अब यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड डाल देना है, तो यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ। जैसे आप पासवर्ड डाल देंगे उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे आपका पूरा का पूरा यहाँ पे जो Snapchat account है वो डिलीट हो चुका है। यहाँ पे आपका जो अकाउंट है वो यहाँ पे डीएक्टिवेट पूरा तरीके से हो चुका है। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ से आपको बैक आना है। जैसे आप यहाँ से बैक आ जाएंगे, बैक आने के बाद आपको यहाँ पे फिर से बैक आना है। बैक आने के बाद अब दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर आपको स्नैपचैट पे लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ से आपको इसे अनइंस्टॉल कर देना है। जैसे आप यहाँ से इसे आप अनइंस्टॉल कर देंगे, अनइंस्टॉल करने के बाद अब दोस्तों क्या होगा कि आपके मोबाइल फोन के अंदर आपका जो Snapchat account है वो पूरी तरीके से डिलीट हो जाएगा। आपको एक महीने तक इसे लॉगिन नहीं करना है। अगर आप यहाँ पे नया बनाना चाहते हैं तो आप नया बना सकते हैं, बस आपको उस अकाउंट को लॉगिन नहीं करना है। तो मैं आशा करूंगा आज आपको पता चल गया होगा कि आखिरकार स्नैपचैट में हम यहाँ पे परमानेंट के लिए अपना अकाउंट डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।